हेलो प्रेंट्स, वेलकम बैक टु टेक्निकल ब्रगू, दोस्तो सेमसंग ने A-Series के अंदर सेमसंग Galaxy A70 and Galaxy A80 दोनों ही इस्मार्टपोन लॉंच कर दिये हैं और अब सेमसंग A-Series के अंदर लॉंच करने वाला है अपना एक और स्मार्टपोन जो की होगा सेमसंग Galaxy A90 दोस्तो ये smartphone Samsung की A-series के अंदर सबसे बैतरी smartphone होने वाला है जिसकी प्राज रखी गई है 72,000 रुपीज और इतनी प्राज में आपको मिल जाता है Qualcomm Snapdragon 855 का Octa-Core processor and in-display fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा और इसके साथ ही आपको 48MP का triple-year camera and 32MP का selfie camera भी मिल जाएगा तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं Samsung Galaxy A90 के बारे में कि इसमें आपको क्या-क्या feature देखने को मिल सकते हैं और क्या होगी इसकी Indian price और कब तक ये आपको Indian market में भी देखने को मिल सकता है तो चलिए दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो श्टार्ट करते हैं इसकी डियान से तो इसमें आपको Aluminium का back panel देखने को मिल जागा जिस पर आपको Gorilla Glass 3 का protection मिलेगा और इसके साथ ये आपको triple-year camera setup भी मिल जागा और बात करते हैं print side की तो इसमें आपको 6.7 inches का full HD plus super amulet display देखने को मिल जागा जो की infinity u notch वाला display panel होगा और इसके साथ ये आपको in display fingerprint sensor और Gorilla Glass 6 का protection भी मिल जागा और अब बात करते हैं इसके camera's की तो इसमें आपको triple-year camera setup देखने को मिल जागा इसका main sensor 48MP का Sony IMX586 का sensor होगा 8MP का ultra-ward angle lens होगा और 5MP का depth sensing sensor होगा और front side में आपको selfie के लिए 32MP का selfie camera देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको OIS technology and HDR जैसे feature भी देखने को मिल जाएगे और अब बात करते हैं इसके processor की तो इसमें आपको Qualicum Snapdragon 855 का octa-cordy processor देखने को मिल जाएगा जो की 5G को भी support करेगा और इसके साथ ये आपको Android 9Pi का support भी मिल जाएगा और दोस्तो अब बात करते हैं इसके RAM variant की तो ये आपको 2 RAM variant में देखने को मिलेगा 6G RAM प्लस 128GB और 8G RAM प्लस 250 6GB internal storage और दोस्तो अब बात करते हैं इसकी battery की तो इसमें आपको 45MH की battery देखने को मिल जाएगी with fire charging भी available होगा और इसके साथ ये आपको 45W का fire charger भी box के अंदर मिल जाएगा तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसकी expected launch date की तो दोस्तो ये आपको Indian market में September 2019 में देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें दीजिए और चैनल पर अभी तक नए हो तो फ्लीज चैनल को सब्सकाइब करें दीजिए